आप फ़र्क देख सकते हैं, हमारी स्किन बिल्कुल ग्लोइंग और सॉफ्ट हो जाती है।
हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आप सभी का मेरे एक और न्यू ब्लॉग में। I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी बढ़िया हूँ। तो आज का वीडियो होने वाला है skin care routine में। तो जैसा कि आपको पता है विंटर आ गई है, हमारी स्किन बहुत ज़्यादा रूखी सूखी होती है, तो इसके लिए मैं आपके साथ आज अपना skin care routine शुरू कर रही हूँ। तो आज का जो skin care routine है मेरा, वो मैं 3 स्टेप में डिवाइड कर रही हूँ। जैसे कि फर्स्ट स्टेप हमारा रहेगा facewash का, जो हम फेस पे facewash करेंगे वो, और सेकंड स्टेप रहेगा हमारा स्क्रबिंग का, और थर्ड स्टेप रहेगा हमारा फेस मास्क का। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले आपको पता है कि हमें अपनी स्किन को पहले facewash करना होता है। जब भी हम कोई भी मेकअप करते हैं, कोई भी चीज़ अपने फेस पे अप्लाई करते हैं, तो हम facewash करते हैं। कुछ चीज़ डिफरेंट डिफरेंट टाइप की facewash यूज़ करते हैं, जैसे ममाअर्थ के facewash हो गए या गार्नियर का हो गया, पॉन्ड्स का हो गया, कोई भी facewash यूज़ करता है। अगर आप वो वाला facewash यूज़ करते हैं तो वो भी बेटर है, लेकिन मैं कोई भी facewash शॉप से कोई भी facewash नहीं लेती हूँ। पहले मैं गार्नियर का facewash यूज़ करती थी, लेकिन उससे मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा पिंपल हो रहे थे गार्नियर के facewash से। तो उसके बाद मैंने facewash को छोड़ दिया और उसके बाद से मैं अप्लाई कर रही हूँ besan. तो ये मैंने besan रखा है यहाँ पे, तो मैं besan से अपना फेस वॉश करूँगी। तो आपके पास भी अगर besan है और आप कोई भी facewash यूज़ नहीं करते हो, साबुन से अपना फेस धोते हो या किसी और प्रकार की गार्नियर वगैरह की facewash से आप अपने फेस पे अप्लाई करते हो, तो अगर आप उसको अप्लाई ना करके besan का facewash यूज़ करोगे तो बहुत अच्छा होगा। जिसको आप अपने बाथरूम में रख सकते हो, जब भी आप फेस वॉश करते हो तो आप इसको अप्लाई करें। तो सबसे पहले मैं ले लूँगी यहाँ पे besan, जितनी आपके फेस पे लगेगी, आधा चम्मच लिया है मैंने करीबन। ये देखिए facewash ले लिया है। और अगर आपके पास गुलाब जल है, कोई भी टोनर है, तो आप इसको उस पर मिला के पेस्ट बना के अपने फेस में facewash कर दे। अगर नहीं है तो आप सिंपल पानी ले लीजिए। तो मैं यहाँ पे सिंपल पानी ले रही हूँ, ये देखिए पानी ले रही हूँ मैं। और मैंने इसका एक पेस्ट बना दिया है। तो सबसे पहले facewash को करने के लिए अपनी स्किन को गीला करना पड़ेगा हमें। तो मैंने कॉटन में पानी कर लिया है यूज़, और पानी से पूरे फेस को गीला कर दूंगी। पूरा फेस गीला करने के बाद हम करेंगे पहले facewash.
तो सबसे पहले करेंगे हम facewash. Facewash के लिए ले लिया है मैंने besan, और पूरे फेस को गीला करके आप besan को अप्लाई करें। और जिस तरह से मैं सर्कुलेशन मोड में अपने फेस को, फेस में facewash को अप्लाई कर रहे हैं, इस तरह से आपको भी अप्लाई करना है। आपका जो नोज़ एरिया है यहाँ पे आपको अच्छे से फिंगर की हेल्प से facewash का यूज़ करना है। आपका जो चिन एरिया है यहाँ पे भी आपको अच्छे से अप्लाई करना है facewash को। पूरी स्किन में जब आप अपने facewash को अप्लाई कर दोगे तो उसके बाद आपको अपने फेस को वॉश कर देना है।
facewash मेरा हो चुका है।
तो अभी इसको वॉश करेंगे, साफ पानी से आपको अपने फेस को वॉश करना है। तो मिलते हैं वॉश करने के बाद। वॉश करने के बाद मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है। तो पहले टावल से अपने फेस को ड्राई कर लेते हैं। फेस हमारा अच्छी तरह से ड्राई हो चुका है। अब सेकंड स्टेप करेंगे हम स्क्रबिंग का। तो करने से क्या होगा, जो भी हमारे स्किन में जो डेड स्किन होगी वो स्क्रबिंग से बाहर निकलेगी। तो मैं आपको बताती हूँ किस किस चीज़ से आपको अपने फेस पे स्क्रबिंग करनी है।
जब आपका फेस अच्छी तरह से facewash हो जाए, facewash करने के बाद सेकंड स्टेप रहता है स्क्रब करने का। तो स्क्रब करने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया चीनी, और ये चीनी पीसी हुई चीनी है क्योंकि चीनी मोटी रहती है तो पीसी हुई चीनी का यूज़ करें, वो मोटी नहीं होती है। साथ में ले लिया है यहाँ पे मैंने besan और साथ में ले ली है हल्दी, और हल्दी के साथ ले लिया है मैंने यहाँ पे कच्चा दूध। कच्चे दूध का मतलब है जो बिना बॉयल किया हुआ दूध है वो मैंने यहाँ पे ले लिया है, और इसका एक आपको अच्छे से पेस्ट बना देता है। कुछ जो चीनी है वो अच्छे से दूध में गल जाए, दूध चीनी और besan में अच्छे से गल जाए, और इसका एक हल्का सा पेस्ट बनाना है। इससे आपको अपने फेस पे स्क्रबिंग करनी है क्योंकि चीनी स्क्रबिंग का काम करती है।
तो facewash के बाद हमारा सेकंड स्टेप रहता है स्क्रबिंग करने का। तो मैंने सब आपको पूरा बता दिया है कि स्क्रबिंग कैसे कैसे करनी है, आपको कौन कौन सी चीज़ें यूज़ करनी है। तो अब कर लेते हैं हम स्क्रबिंग।
तो स्क्रबिंग करने के लिए जो भी हमें चीज़ें चाहिए वो मैंने आपको बता दी है। सबसे पहले स्क्रबिंग के लिए जो मेन चीज़ है वो है चीनी। तो चीनी को मैंने बारीक पीस लिया है, पीसी हुई चीनी ली है क्योंकि चीनी बहुत मोटी होती है तो पीसी हुई चीनी आपको स्क्रबिंग करने के लिए लेनी है और पूरे फेस पे उसको अप्लाई करना है और फिंगर की हेल्प से, दोनों हाथों की फिंगर की हेल्प से आपको स्क्रबिंग करनी है।
तो स्क्रबिंग आप अपने फेस के साथ साथ अपने हाथ पे भी कर सकते हैं, तो मैं हाथ में भी करूँगी।
तो फेस में स्क्रबिंग करने के साथ साथ आप अपने नेक एरिया में भी स्क्रबिंग करें, और फेस के साथ साथ नेक पे भी स्क्रबिंग करें और अपने हाथों में भी स्क्रबिंग करें। तो ये देखिए मैंने हाथों के दोनों साइड पे अच्छे से जो भी पैक है वो बनाया है और उससे स्क्रबिंग कर ली है। तो ये देखिए हमारा फेस और हाथ दोनों में अच्छे से स्क्रबिंग हो गई है। अब हम फेस को अपने साफ़ पानी से फिर से वॉश कर लेते हैं।
स्क्रबिंग करने के बाद अभी फेस को फिर से वॉश कर लिया है। अभी हमारा थर्ड स्टेप रहता है फेस मास्क बनाने का।
तो दो स्टेप कंप्लीट होने के बाद पहले हमने facewash किया, सेकंड स्टेप में हमने स्क्रबिंग की। स्क्रबिंग, स्क्रबिंग करने के बाद फेस को अच्छे से वॉश कर लिया है और ड्राई कर लिया है। अब हम फेस जो पैक है उसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है besan ले लिया है, हल्दी ले ली है और गुलाब गुलाब जल ले लिया है मैंने यहाँ पे, और थोड़ा सा लेंगे हम हनी शहद लेंगे और साथ में हम ऐड करेंगे नींबू, क्योंकि नींबू में होता है विटामिन सी। तो विटामिन सी हमारी स्किन की जो भी काली परत है उसको हटा देता है और जो besan है वो तो यूज़फुल होता ही है, और साथ में गुलाब जल और इन सभी चीज़ों को मिला के हम एक अच्छा सा पेस्ट बनाएंगे और इस पेस्ट को अपने फेस पर अच्छे से अप्लाई करना है। तो ये देखिए पेस्ट हमारा बन चुका है। अब इसको फेस पे अप्लाई करते हैं।
तो अभी थर्ड स्टेप है हमारा फेस मास्क का, जो मैंने आपको अभी दिखाया ये।
अच्छे से पेस्ट बन चुका है इसका। तो अब इसको अपने फेस पे हमें 10 या 15 मिनट तक अप्लाई करना है। तो पहले इसको लगा लेते हैं अपने फेस पर।
तो किसी भी तरह की फेस पैक को लगाने से, लगाने के लिए आप अपनी फिंगर की हेल्प से भी फेस पैक को आप लगा सकते हो या जो ब्रश मिलता है फेस पैक लगाने वाला उससे भी आप इस पेस्ट को लगा सकते हो। जैसे आप कंफर्टेबल हो वैसे आप पेस्ट को लगाएँ। तो जिस तरह से मैं फिंगर की हेल्प से पूरे फेस पे अपने अच्छे से पेस्ट को अप्लाई कर रही हूँ, इसी तरीके से आप भी पेस्ट को अप्लाई करें। अगर आपके पास गुलाब जल नहीं है तो आप उसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं, कोई भी टोनर है उसको आप ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे गुलाब जल का, गुलाब जल को ऐड किया है। तो यहाँ पे मैंने पूरे फेस में अपने अच्छे से इसको, इस पैक को अप्लाई करना है। तो आपको आइज़ के एरिया में अप्लाई नहीं करना है, वैसे तो ये सारी चीज़ें नेचुरल ही होती है, लेकिन आप आइज़ से थोड़ा दूर ही इस पैक को लगाएँ। और साथ साथ में पैक जब आप अपने फेस पे भी अप्लाई करते हो तो साथ साथ में अपने नेक एरिया में भी इसको अप्लाई करें। मैंने यहाँ पे नेक एरिया में नहीं लगाया है, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप नेक एरिया में भी साथ साथ में इस पैक को लगाएँ और 10 से 15 मिनट तक आप इस पैक को अपने फेस में रहने दें। जब तक पूरा फेस आपका ड्राई ना हो जाए 10-15 मिनट तक तो आपको अपने फेस पे इसको अप्लाई करना है।
तो 10 या 15 मिनट के बाद अभी हम अपने जो भी हमने ये पैक बनाया है, अपने पैक अपने फेस पे लगाया, अप्लाई किया है, इसको हम वॉश करेंगे 10 या 15 मिनट के बाद। जब आपका फेस पूरा ड्राई हो जाए तब आपको इस पैक को वॉश करना है और उसके बाद आपकी जो भी skin care routine है वो कंप्लीट हो जाता है। तो पहले हम फिर से facewash कर लेते हैं। 10 मिनट हो गए हैं रखे हुए और ये पूरी तरह से सूख चुका है। तो अभी इसको हम वॉश करेंगे। तो अभी थर्ड स्टेप कंप्लीट हो चुका है। मैं मुंह धो के आ गई हूँ पूरा और आप फ़र्क देख सकते हैं, हमारी स्किन बिल्कुल ग्लोइंग और सॉफ्ट हो जाती है इसके बाद। तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो, skin care routine का वीडियो आपको कैसा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें और आप भी अपनी स्किन के लिए अप्लाई करें। ये सब चीज़ें आप स्टेप बाय स्टेप यूज़ करें अपनी स्किन को ग्लोइंग और हेल्दी बनाने के लिए। तो मिलते हैं एक और न्यू ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you for watching.